हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल के बी एस स्वाद का तड़का में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिल्कुल सिंपल सी और आसान सी bharwa Shimlamirch की रेसिपी। इसे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप भी बनाना चाहते हैं इसे मेरे तरीके से तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो यदि पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और नए हैं तो बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ले ली है ढाई सौ ग्राम Shimla mirch. इसे मैंने अच्छे से जो है धो लिया था और इसे अच्छे से जो है पोंछ दिया है पानी इसका। और यहाँ पर मैंने ले लिए हैं बॉयल्ड आलू, पाँच से छः आलू लिए हैं मैंने, इन्हें अच्छे से उबाल कर छील लिया था। दो प्याज बारीक कटी हुई, अदरक लहसुन हरी मिर्च को दरदरा कूट लिया है। स्टफिंग जो है चलिए तैयार कर लेते हैं। गैस पर कढ़ाई रख दी थी गर्म होने के लिए और इसमें मैं डालूंगी अब थोड़ा सा ऑयल। और जैसे ही हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें मैं डाल दूंगी जीरा। यहाँ पर जीरा जब चटक जाएगा हमारा तो हम इसमें डाल देंगे सूखी लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च मैंने डाल दी है। और अब इसमें मैं डाल दूंगी थोड़ी सी हींग। और अब इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन और हरी मिर्च को, जिसे मैंने दरदरा कूटा था। आप चाहे तो इसका पेस्ट भी ले सकते हैं। और इसे एक से दो मिनट हमें हाई फ्लेम पे जो है चलाते हुए भून लेना है। देखिए इस तरीके से हमें चलाते हुए जो है इसे भून लेना है। और अब इसमें ऐड कर देंगे हम प्याज बारीक कटा हुआ। और प्याज को डाल करके इसे जो है हल्का कलर चेंज होने तक हमें भून लेना है। प्याज को जो है हाई फ्लेम पे मैंने अच्छे से जो है कलर चेंज होने तक थोड़ा भून लिया है। हल्की ब्राउन कलर की प्याज हो गई है। और अब इसमें ऐड कर देंगे हम थोड़े से मसाले। मसाले में मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर ऐड कर दूंगी एक चम्मच के करीब, और लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया मैंने, और गरम मसाला डाल दिया है थोड़ा सा मैंने इसमें। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सब्जी मसाला, और ये मैं डाल रही हूँ इसमें काली मिर्च और जीरा का पाउडर। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बेसन, एक से डेढ़ चम्मच बेसन ऐड कर दूँगी। बेसन डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है स्टफिंग का, तो डालना मत भूलिएगा, ज़रूर डालिएगा आप भी। और गैस का फ्लेम जो है लो रखिएगा, लो फ्लेम पे इन्हें हमें भून लेना है। इसी तरीके से चलाते हुए जो है एक से दो मिनट के लिए हमें इसे भूनना है सिर्फ। अच्छे से जो है इसे मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से हमारे मसाले जो है प्याज के साथ मिक्स हो गए हैं, भुन भी गए हैं। और अब इसमें मैं डाल दूंगी मैश किए हुए आलू। आलू डाल करके इसे अच्छे से कर देंगे मिक्स। अभी तक जो है मैंने स्टफिंग में नमक नहीं डाला था, नमक जो है मैं अब डालूंगी इसमें। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर ना हो तो आप चाट मसाले का भी यूज कर सकते हैं। और अब डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और अब इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। और जो आलू के जो टुकड़े रह गए हैं उसे भी जो है अच्छे से हम इस तरीके से इसी चमचे से जो है हम तोड़ देंगे इसे। देखिए यहाँ पर मैंने स्टफिंग को जो है अच्छे से मिक्स कर लिया है। आलू की जो स्टफिंग है लगभग हमारी बन करके रेडी है। इसमें डाल दूंगी फ्रेश हरा धनिया की पत्तियाँ। और धनिया पत्तियाँ डालने के बाद इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। गैस का फ्लेम जो है ऑफ कर देंगे। धनिया पत्ती अच्छे से डाल करके मिक्स कर दिया है और इसे रख देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। और स्टफिंग जब तक हमारी ठंडी हो रही है, इधर हम Shimla mirch को रेडी कर लेते हैं स्टफिंग भरने के लिए। सबसे पहले हमें क्या करना है, Shimla mirch का जो है ऊपर से जो है ये हटा देना है, इसका आराम से थोड़ा हटाना है इसे हमें। और इसके अंदर से जो है बीज हमें निकाल लेने हैं। आप जो है बीज का यूज कर सकते हैं स्टफिंग में, आलू की स्टफिंग में डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर बीज का यूज नहीं कर रही हूँ। सारे बीज जो है इसके अलग से निकाल करके रख दूँगी। इसी तरीके से सारे बीज इस सभी Shimla mirch में से हमें निकाल लेने हैं। देखिए बहुत ही ईजिली जो है निकल जाते हैं बीज।
देखिए इसी तरीके से सारी Shimla mirch को हमने तैयार करना है। Shimla mirch रेडी है स्टफिंग भरने के लिए। अब आलू की जो स्टफिंग हमने रेडी करी थी वो भी ठंडी हो गई है। उसे हम एक एक करके Shimla mirch में जो है भरेंगे। चम्मच की सहायता से जो है इसे हम देखिए इस तरीके से डालेंगे और चम्मच की बैक साइड से इसे जो है अंदर की तरफ दबाते हुए जो है अच्छे से हमें भरना है। इसे अच्छे से दबाते हुए जो है Shimla mirch में हमें भर लेना है। बहुत ही आसान तरीका मैंने आपको बताया है Shimla mirch की स्टफिंग भरने का। देखिए इसी तरीके से सारी Shimla mirch जो है हम स्टफिंग भर करके तैयार कर लेंगे। स्टफिंग को जो है अच्छे से भरिएगा, तभी जो है इसका मज़ा आएगा खाने का। सारी Shimla mirch इसी तरह से तैयार कर ली है मैंने। इसे अब हम कर लेंगे फ्राई। कढ़ाई को रख देंगे गर्म होने के लिए। इसमें हम डालेंगे ऑयल और ऑयल डालने के बाद इसे कर लेंगे अच्छे से गर्म। ऑयल जब गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे एक एक करके Shimla mirch को इस तरीके से। देखिए इसी तरीके से सारी Shimla mirch को हम डाल देंगे कढ़ाई में और गैस का फ्लेम कर देंगे मीडियम टू लो। और इसे हमें ढक करके जो है पकाना है ताकि Shimla mirch भी अच्छे से हमारी कुक हो जाए। सात से आठ मिनट के बाद चलिए देख लेते हैं। देखिए इसे आराम आराम से जो है इस तरीके से पलट देंगे। इसी तरीके से हमें जो है चारों ओर से इसे पलट पलट के और ढक करके ही पकाना है। ढक करके पकाने से होता है Shimla mirch जो है अच्छे से कुक हो जाती है। और इसी तरीके से हम जो है इसे पलट पलट के पका लेंगे अच्छे से। और फिर से इसे मैं ढक दूंगी और अब मैं इसे दिखाऊंगी आपको पकने के बाद। यहाँ पर देखिए रेडी है हमारी Shimla mirch का भरवा। अच्छे से जो है फ्राई भी हो गई है और पक भी गई है हमारी Shimla mirch. और पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे मैं थोड़ा सा और फ्राई कर लेती हूँ बिना ढके।
तो यहाँ पर रेडी है हमारी, अच्छे से जो है देखिए कलर भी अच्छा आ गया है Shimla mirch का। तो बन करके रेडी है हमारी Shimla mirch. तो रेसिपी आपको कैसी लगी मेरी ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी यदि पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा मेरी इस रेसिपी को।